तो दोस्तों 1 अप्रैल 2023 से accounting के लिए बहुत सारे चेंजेज हुए हैं, कुछ कंपलसरी हैं, कुछ कंपलसरी नहीं हैं। तो इसके बारे में यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ जो कि 1 अप्रैल से कंपलसरी होने वाली हैं। तो अगर आप अकाउंटेंट हैं या आप किसी बिजनेस को रन करते हैं, बिजनेसमैन हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके 100% काम की होने वाली है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र कुकरेती और स्वागत करता हूं आपका टैली टेक्निकल चैनल पर। मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी ऑन कर देना ताकि आपको मेरी नई वीडियो की notification मिलती रहे। और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर देना क्योंकि फेसबुक पे भी आपको अपडेट मिलती रहेंगी। तो दोस्तों 1 अप्रैल 2023 से accounting में बहुत सारे अपडेट नए आए हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो अपडेट है दोस्तों वो है audit trail का। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं मार्च 2021 में MCA ने ये कहा था कि भाई आपको 1 अप्रैल 2022 से audit trail मेंटेन करना है। अब वो किसको मेंटेन करना है और कितने तरह के audit trail होते हैं इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, डिटेल में बताऊंगा। लेकिन जब 1 अप्रैल 2021 से गवर्नमेंट ने कहा था कि आपको audit trail कंपलसरी है, आपको audit trail का यूज़ करना है अपने accounting software में, तो गवर्नमेंट ने उसको पोस्टपोन कर दिया था 1 अप्रैल 2022 के लिए, क्योंकि जो, जो, जो ये notification था, जो ये अपडेट था, बहुत ही कम टाइम ड्यूरेशन के लिए था। यानी कि मार्च के लास्ट वीक में जाके ये अपडेट आया था कि भाई आपको 1 अप्रैल 2021 से audit trail अप-, अपनाना है अपने software में या audit trail का यूज आपने करना है। लेकिन इतने शॉर्ट टाइम में ना तो कोई software, accounting software प्रिपेयर था और ना ही accounting करने वाले प्रिपेयर थे, तो गवर्नमेंट ने उसको पोस्टपोन कर दिया था 1 अप्रैल 2022 तक के लिए। अब 1 अप्रैल 2022 में इसको एप्लीकेबल होना था, लेकिन मार्च 2022 में यानी कि लास्ट वीक में ये अपडेट आया कि भाई इसको आगे पोस्टपोन कर दिया गया है अप्रैल 2023 के लिए। तब तक आप जो है audit trail का फीचर या audit trail use कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल आपके लिए छोड़ा गया था। लेकिन अब 1 अप्रैल 2023 से आपको audit trail use करना कंपलसरी है क्योंकि पोस्टपोन हुआ था 1 अप्रैल 2023 के लिए। तो अब आपको audit trail का इस्तेमाल करना ही करना है अपने accounting software में। अभी audit trail होता क्या है पहले इसके बारे में समझ लेते हैं। थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं, आपको समझ आ जाएगा, उम्मीद है मुझे। तो audit trail ऐसा कोई अलग से कोई software नहीं है कि आपको कोई अलग सा software use करना पड़ेगा अपनी accounting के लिए या कोई पर्टिकुलर software use करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है।
Audit trail का मतलब है जो भी आप अपने accounting software में एंट्रीज करते हैं, चाहे नई एंट्रीज करते हैं, उनको अल्टर करते हैं या कोई एंट्री डिलीट करते हैं, अगर आप अल्टर कर रहे हैं तो आपने उस एंट्री को क्या अल्टर किया है, तो उसका जो डिटेल है, उसका जो रिपोर्ट है या उसका जो लॉग है, एडिट लॉग है, वो जो है आपके software में होना चाहिए। आपका software इतना कैपेबल होना चाहिए, मतलब इतना उसमें ये फीचर होना चाहिए कि वो आपकी audit trail, जो आपका चेंजिंग का जो ट्रायल है उसकी रिपोर्ट बनाता हो और उसको कोई डिसेबल ना कर सकता हो। मतलब ऐसा नहीं कि जब आपने मन किया इनेबल कर दिया, जब आपने मन किया उसको डिसेबल कर दिया, तो ऐसा software में नहीं होना चाहिए। तो इसको जो है, जो भी accounting software है उन्होंने ये फीचर अपने software में इनबिल्ट करवाना था या करवाना है, अगर एडिट ट्रायल का जो फीचर है अपने software में चाहिए। तो लगभग सभी कंपनीज ने, जो software कंपनीज है उन्होंने audit trail का फीचर अपने software में अवेलेबल करवा दिया है। और पुराना वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो आप नया वर्जन यूज़ करिए और जो आपकी कंपनी है उसके कस्टमर केयर में या जो भी आपके नोन में है उनसे पता करिए कि भाई इस software में audit trail का फीचर है या नहीं है। तो आपको 1 अप्रैल 2023 से बिना audit trail का software, accounting software use नहीं करना है। अब यहाँ पे कुछ कंडीशन है कि किसको करना है और किसको नहीं करना है। तो करना किसको है? करना उनको है जिनकी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या फिर एनजीओ है, एलएलपी कंपनी है या फिर कोई गवर्नमेंट संस्था से, जैसे कि आपका एनजीओ हो गया या कोई भी और इस तरह की कंपनी है, उन सभी को audit trail का फीचर होना चाहिए उनके accounting software में। और जो नॉर्मल कंपनी पर्सनल आपका डाटा है या आपकी प्रोप्राइटरशिप कंपनी है तो उनके लिए ऐसा कोई mandatory नहीं है आपके लिए कि आप इसको यूज़ कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। Audit trail दो तरह के होते हैं। दो तरह के कैसे, जो कि जो कि मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूं। अब बात करते हैं tally software की। तो tally software में audit trail का फीचर 2021 में ही दे दिया गया था। अब इसमें tally ने क्या किया कि tally ने एक दू, दूसरा जो software है, दूसरा software कह लो या उसका एक ऐसा वर्जन निकाल दिया जिसमें कि जिसका नाम उन्होंने रखा tally prime audit trail, ठीक है, ऑडिट लॉग करके उन्होंने software निकाला। और एक निकाला, एक जो software चल रहा था tally prime का नॉर्मल software वो चल ही रहा था। अब जिसको audit trail mandatory है उस उन्होंने जो है और tally prime का audit trail एडिट लॉग वाला जो software है उसको यूज़ करना है, और जिनके लिए कंपलसरी नहीं है वो नॉर्मल tally prime का software यूज कर सकते हैं। अब ये आपको tally ERP 9 में ये फीचर देखने को नहीं मिलता है, उसके लिए आपको tally prime में अपग्रेड करना ही पड़ेगा।
अब यहाँ पे बात ये आती है कि भाई अगर मेरे पास चार कंपनियाँ हैं, चार में से कुछ मेरी पर्सनल कंपनियाँ हैं और कुछ मेरी ऐसी कंपनियाँ जिसमें कि audit trail कंपलसरी है, तो उस केस में क्या होगा? तो उस केस में आप टैली के दोनों software इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि दोनों ई इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए आपको अलग से कोई टैली परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो एक ही टैली का सीरियल नंबर है वो आपके दोनों टैली को सपोर्ट करेगा, मतलब आप एक ही कंप्यूटर में दोनों टैली यूज कर सकते हैं। और जो audit trail है उसे आपका नुकसान तो कुछ नहीं है, लेकिन अगर आपको अनसेफ लगता है कि आप चाहते हैं भाई जब मेरा audit trail कंपलसरी नहीं है जिस कंपनी में, तो उसमें मैं audit trail नहीं चाहता हूं, तो आप इस तरह से उसको मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की डेट में जो है 20 मार्च के आसपास ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, तो अभी तक अभी MCA से कोई notification नहीं आया है कि भाई audit trail को जो है पोस्टपोन कर दिया गया है या कैंसिल कर दिया गया है। तो अगर कोई नया अपडेट नहीं आता है और वो जो 90 परसेंट चांसेस है कि नया अपडेट नहीं आएगा, क्योंकि MCA ने दो साल का टाइम दे दिया कंपनीज को कि भाई आप दो साल आप अपने आप को प्रिपेयर करिए, अपने software को अपग्रेड करिए, आप audit trail के लिए रेडी हो जाइए। तो अब जो है 90 परसेंट चांसेस दिए हैं कि ये अपडेट नहीं आने वाला है, 10 परसेंट चांसेस हैं कि भाई इसको पोस्टपोन भी कर दें। तो अभी तक ऐसा कोई जो है notification नहीं आया है, और अगर कोई notification नहीं आता है तो ये एक अप्रैल से कंपलसरी हो जाएगा। अब इससे फ़ायदा होगा क्या? तो इससे फ़ायदा आपका भी होगा और जो है डिपार्टमेंट का भी होगा, चाहे वो जीएसटी डिपार्टमेंट है, चाहे वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, तो उनका भी फ़ायदा होगा और आपका भी फ़ायदा होगा। आपका फ़ायदा क्या होगा? आपका फ़ायदा ये होगा कि जो आपका जो software है उसमें जो भी एंट्रीज आप कर रहे हैं, कोई मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, तो आपको आसानी से पता लग जाएगा कि भाई इसमें क्या मॉडिफिकेशन हुआ है। आपकी रिटर्न चली गई है, उसके बाद आपकी जो बैक डेट में कुछ एंट्रियाँ छिड़ गई हैं, मतलब उनमें कुछ चेंजेज हो गए हैं, तो आप आसानी से उनको पता कर सकते हैं। और डिपार्टमेंट के लिए जो फ़ायदा रहेगा कि भाई जब उनके पास आपका डाटा जाएगा तो वो आसानी से ये पता कर सकते हैं कि भाई आपने कौन सी एंट्री कब की है, कौन सी एंट्री को अल्टर किया है, कौन सी एंट्री को डिलीट किया है, किसी को कैंसिल किया है, और अगर आपने एक एंट्री को अल्टर किया है तो क्या अल्टर किया है, उसमें अमाउंट अल्टर किया है, पार्टी के नेम को चेंज किया है, एड्रेस चेंज किया है, कुछ भी चेंज किया है, तो वो सब जो है उनको आसानी से मिल जाएगा। तो इसी तरह से और software में भी audit trail का फीचर अवेलेबल करवा दिया गया है। तो अगर आप टैली के अलावा कोई दूसरा software यूज़ कर रहे हैं और उसमें एडिट, एडिट लॉग का जो है ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, तो उसको अपडेट करिए और अपनी उस software कंपनी से पूछे भाई कि इसमें audit trail का फीचर अवेलेबल है या नहीं है। तो आपको एक अप्रैल से audit trail इस्तेमाल करना ज़रूरी है, तो उसको आप मिस मत करिएगा, अभी से आप जो है प्रिपेयर हो जाइएगा। उसके बाद जो है गवर्नमेंट इस पर चार्जेस भी लगा सकती है कि भाई आप इसको audit trail का क्यों नहीं यूज़ कर रहे हैं, आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या आपकी एनजीओ है, आपकी एलएलपी कंपनी है, आप audit trail का software यूज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो उसके लिए वेरिफिकेशन पोर्टल भी बना सकते हैं। तो आपका अगर इसमें आता है, इस कैटेगरी में आता है, तो 1 अप्रैल से आप इसको ज़रूर अपना लीजिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। वैसे accounting के लिए और भी अपडेट हैं, जीएसटी से रिलेटेड 1 अप्रैल से अपडेट आने वाले हैं या आ गए हैं, कुछ अपडेट आ गए हैं और इनकम टैक्स के लिए भी आ गए हैं। तो जो है आप उन सभी वीडियोस को देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना पड़ेगा। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।